रिगार्डिंग एक चीज जो एटलीस्ट जब मैंने जब शुरू शुरू में पढ़ी थी तो मेरी भी समझ में नहीं आया था कि क्या हुआ मेरे साथ, ठीक है। तो वो है ग्रेविटेशनल Gravitation के चैप्टर के ग्राफ्स, ठीक है। इंशाल्लाह इससे कोशिश करेंगे हमारे इलेक्ट्रिक फील्ड्स के भी ऑटोमेटिकली जब हम उधर चीज कर रहे होंगे तो हमारे वो भी ग्राफ्स जो है वो क्लियर होंगे, ठीक है। But this is something I know for a fact, जिस पे मेरी बहस भी हुई थी बहुत सारे लोगों से और टीचर से भी बहस हुई थी, और टू बी वेरी ऑनेस्ट किसी को भी ये ग्राफ सही तरह से बनाने नहीं आते थे विद लॉजिकल रीजनिंग। अच्छा जी, सो लेट्स स्टार्ट। हम आज Gravitational Field Strength को वापस रिव्यू कर रहे हैं, क्या चीज थी, इसका ग्राफ कैसे बनेगा वो सब देखेंगे, और बिटवीन टू मासेस हम इसका ग्राफ बना के देखेंगे। अच्छा, Gravitational Field Strength, it is the force experienced per unit mass for a mass placed in a gravitational field. G equals to Fg upon m, यानी force of gravity को mass से divide कर दोगे तो G आ जाएगा, ठीक है। दूसरी बात इसमें हमें ये याद रखनी है कि it is a vector quantity, it is a vector measured in meters per second square, meter per second square या न्यूटन पर केजी व्हाटएवर, जो भी एक्सेलरेशन के यूनिट्स है आप वो लिख दोगे, meter per second square is the more standardized units. अच्छा, नाउ थोड़ी सी हम इसमें थोड़ी सी अब हम इसके ग्राफ्स में जाएंगे, तो ग्राफ को देखने के लिए you first of all need to see F G क्या है। The force of gravity can be given by G M M upon R square, right. और अगर मैं उसको मास से डिवाइड कर दूं, if I divide that by a mass, तो मास ऊपर नीचे cancel and then I would get the formula G M upon R square. Okay, तो द फर्स्ट थिंग इज हमारे पास ये फॉर्मूला है, ठीक है, और इसको अगर क्लोजली देखोगे, this formula G equals to G M upon R square, तो किसी भी मास के लिए, ठीक है, यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं अर्थ की बात कर रहा हूं या फिर मैं किसी भी, यानी मैं मून की बात कर रहा हूं, मे बी मैं जुपिटर की बात कर रहा हूं, मैं सन की बात कर रहा हूं, मैं जिस भी चीज की बात कर रहा हूं और जब तक मैं उसकी बात कर रहा हूं तो I hope we all agree कि मैं इन दोनों चीजों को कांस्टेंट बोल सकता हूं। G and M will be constants. G तो वैसे ही कांस्टेंट है, और जब मैं सन के ऊपर बात करूं तो सन का, सन का मास भी कांस्टेंट है, ऐसा नहीं ना बीच में जाते हुए कहीं मास उसको कम होना शुरू हो गया या दूर जाते हुए उसका मास कम होना शुरू हो गया, या अर्थ की बात करूं तो सबका मास भी कांस्टेंट है। So this must remain constant. So therefore I am going to say constant of proportionality हटा, हटा के मैं प्रोपोर्शनलिटी लाके मैं बोलूंगा G will be directly will be inversely proportional to the distance squared. ठीक है, ये एक आ गया हमारा, इससे हम ग्राफ बनाएंगे। अच्छा, if I am saying this, मैंने ये चीज एएस पे भी पढ़ाई थी कि इसका ग्राफ जो होगा वो एस इसके ग्राफ के हिसाब से बनेगा, y inversely proportional to x square वाला ग्राफ, ठीक है। ये कैसे बनता है, कैसे नहीं बनता, इसको डिस्कस करते हैं एंड हम इसको ग्राफ को कैसे बनाएंगे। अच्छा, first of all, first of all, first of all, first of all थोड़ी सी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्लियर करना, मैं ग्राफ बनाऊंगा इधर एंड आपका ग्राफ जो है वो ये है, g on the y axis, r on the x axis, ठीक है। और मेरा जो भी बॉडी मैं कंसिडर कर रहा हूं, ठीक है, I am going to call it, अभी फिलहाल मैं अर्थ को कंसिडर कर रहा हूं, ठीक है, let's call we are taking the earth, ये आपका आ गया है अर्थ। अच्छा, अर्थ आ गया। दूसरी बात मैं ये बोलूंगा, ठीक है, इसका ग्राफ जब भी बनाने को आएगा तो इसी तरीके से आएगा। क्या आएगा कि आप अर्थ का अगर रेडियस आर समझते हो, यानी अगर मैं ये बोल रहा हूं कि ये अगर जीरो लेंथ थी और ये आपने अर्थ का रेडियस ट्रेवल करके आप आर तक आ गए हो, तो I am going to से कि रेडियस आर पे you will have gravitational field strength G, ठीक है। यानी मैंने एक पॉइंट आप लोगों को पहले से खुद दे दिया है। क्या पॉइंट दिया है कि at r, the radius r, you have a gravitational field strength of G. That is your first point. अच्छा, now let's draw the rest of the graph. Draw the rest of the graph से पहले मैंने ये जी पॉजिटिव में क्यों बनाया है, मैंने इसको नेगेटिव में क्यों नहीं बनाया, ऐसी भी हमारी डिस्कशन आनी चाहिए दिमाग में। तो recall this is a vector, और वेक्टर की कोई भी चीज जो मैंने एएस में करवाई है, मैंने हमेशा कन्वेंशन के हिसाब से करवाई है, ठीक है। So we are today also going to follow a convention. Convention क्या होगी? कन्वेंशन ये होगी कि you know अर्थ की जो ग्रेविटेशनल फील्ड है, अर्थ की जो ग्रेविटेशनल फील्ड है वो अपने अंदर खींचती है, राइट। अर्थ की gravitational field will pull everything inside, ऐसा ही होगा। तो जो ये वाला वेक्टर है, जी का जो वेक्टर है, वो भी अंदर की तरफ पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो मैं for convenience sake I am considering this direction as positive. This direction से मुराद यानी मैं अर्थ के करीब जाऊंगा, ठीक है, अर्थ की तरफ पॉइंटिंग हो रही है अगर मेरी, तो I will consider that as a positive thing, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे तमाम जो ग्रेविटेशनल फील्ड लाइंस आएंगी वो सारी अर्थ के अंदर पॉइंट कर रही हैं। अगर मैं सिर्फ ये हॉरिजॉन्टल वाली ले लूं तो हॉरिजॉन्टल वाली कह रही है भाई मैं अर्थ के अंदर जा रही हूं, तो ये जो सारे जी आएंगे, जो सारे वेक्टर्स आएंगे जी के, वो भी सारे अर्थ के अंदर पॉइंट कर रहे होंगे, इसलिए तमाम का तमाम पूरा का पूरा ग्राफ जो है वो जी का वो पॉजिटिव में बनेगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसी कन्वेंशन को उल्टा करके बनाता, अगर मैं इस कन्वेंशन को बोलता कि नहीं मैं तो बोलूंगा ऐसे पॉजिटिव, तो क्योंकि अब कन्वेंशन के हिसाब से डायरेक्शन उल्टी हो जाती तो फिर ग्राफ यहां नेगेटिव में बनता, राइट। सो ग्राफ नेगेटिव में भी बनाया जा सकता है ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ का, किसी भी फील्ड स्ट्रेंथ का ग्राफ नेगेटिव में भी बनाया जा सकता है, ठीक है। बट फॉर जब हम पॉइंट मास डिस्कस कर रहे हैं तो हम अभी फिलहाल जो है वो अर्थ की जैसी फील्ड लाइन है वैसे ही कन्वेंशन रख के जी का ग्राफ बना देंगे। आई होप सबको यहां तक बात क्लियर हो।
अच्छा, now to work out what's going to happen, मैं इधर से खेलना शुरू करूंगा इस फॉर्मूला से। Okay, so if I am saying G1 is equals to, अच्छा वन मैं प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटा के वापस से कॉन्स्टेंट्स ला रहा हूँ, ठीक है, लेकिन मैं कॉन्स्टेंट्स को जीएम नहीं लिख रहा, मैं आपकी कन्वीनियंस के लिए, अपनी कन्वीनियंस के लिए, ताकि लिखने में भी आसानी हो, मैं कह रहा हूँ कोई ना कोई कांस्टेंट के है, ठीक है, जैसे प्रोपोर्शन के साइन आओगे तो के आ जाएगा और ये आर वन स्क्वायर्ड के बराबर होगा, ऐसे होगा, ठीक है। अच्छा, अब मैं इसको कहूंगा कि G one R one squared will equal to K, right, ऐसे कह सकता हूं। अच्छा, मजे की बात यह है कि के वही आएगा अगर मेरी जी की वैल्यू कुछ और हो और उसका करस्पॉन्डिंग रेडियस कुछ और हो। क्यों? क्योंकि हमें पहले ही पता है कि ये कांस्टेंट है, तो मैं जी वन आर वन डालूं या मैं जी टू are to डालूं या मैं जी थ्री आर थ्री डालूं, सबसे क्या आएगा, सबसे के ही आएगा। सो इसको वर्क करते हुए I will be determining all of the points. अच्छा जी, so first point you know G at R, so I am going to put in, I know भाई जी आता है जब मेरा रेडियस आर स्क्वायर है। अच्छा जी, ये के के बराबर है, के को हटा के मैं सीधा सीधा ये लिख रहा हूं, I want to work out G two. G two किधर कह रहा हूं मैं, जी टू कह रहा हूं, G two is at two R. Let's try to work that out. So अब मैं इधर जो है वो टू आर डाल दूंगा, होल स्क्वायर कर दूंगा। So G R square will equals to G two into four R square, R square R square cancel, and G two works out to be G upon four. So you get this point. ये वाला जो नेक्स्ट पॉइंट आएगा वो जी चार दफा डिवाइड होके इधर आएगा। सो तकरीबन जी अपॉन फोर इधर आ रहा है, तो you will get this point over here. इसी तरह अगर मैं थ्री आर पे जाता हूं तो मैं पॉइंट वैसे ही वर्कआउट कर सकता हूं, मैं अगेन वही करूंगा। I know that I have G at R square जो के के बराबर है, के किसके बराबर होगा, जी थ्री आर थ्री के भी बराबर होगा। So I will say G three and then 3r whole squared. So GR square will equals to G3 into 9r square. ठीक है, r square r square cancel और G3 क्या आ रहा है, G3 आ रहा है g upon nine. ठीक है, वालेकुम अस्सलाम, नो प्रॉब्लम हम्माद, लेकिन रिकॉर्डिंग देख लेना क्योंकि मैं अभी कुछ इंपॉर्टेंट चीज करा चुका हूँ। ठीक है, तो थ्री आर पे I am expecting G upon nine, तो तकरीबन जो है वो ग्राफ जो है वो इधर आ जाएगा। ठीक है, बहुत छोटी हो जाएगी वैल्यू। अच्छा जी, आई होप अब सबको नजर आ रहा हो कि हो क्या रहा है। हो ये रहा है कि जब टू किया मैंने डिस्टेंस तो फोर से डिवाइड किया, जब मैंने थ्री किया डिस्टेंस तो मैंने नाइन से डिवाइड किया, जब टू था तो मैंने टू के स्क्वायर से डिवाइड किया, जब थ्री था तो मैंने थ्री के स्क्वायर से डिवाइड किया। अब जब फोर होगा तो मैं क्या करूंगा, मैं फोर पे जी अपॉन सिक्सटीन यानी फोर के स्क्वायर से डिवाइड करूंगा। ठीक है, तो ये वैल्यू तकरीबन और भी क्लोजर आएगी टू दी एक्स एक्सिस, ठीक है। दूसरी बात ये, I want everyone to do this, ठीक है, अपने कैलकुलेटर उठाएं और वन को डिवाइड कर दें बाय अ थाउजेंड, ठीक है। वन को जब थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो देखेंगे बहुत छोटी वैल्यू आ रही है। इसी तरह थाउजेंड को स्क्वायर कर दें और फिर उससे डिवाइड करें तो अभी देखेंगे अभी भी फिलहाल छोटी वैल्यू आ रही है, ठीक है। अब आपकी मर्जी है, आप इसमें नीचे जितना भी बड़ा नंबर डालना चाहो, ठीक है, क्या होगा, you will never ever ever touch this zero वाली लाइन, ठीक है। वैल्यू बहुत ज्यादा छोटी होती जाएगी, होती जाएगी, बहुत छोटी हो जाएगी, मतलब बिल्कुल मिलने वाली होगी लेकिन कभी भी मिलेगी नहीं, ठीक है। तो जो वन अपॉन एक्स स्क्वायर वाला ग्राफ होता है वो ऐसा ही होता है, वो छोटा तो होता चला जाता है लेकिन कभी इसको क्रॉस नहीं करेगा। Asymptote to x-axis, yes Shazib, if you know that terminology, so we will use this terminology. It is an asymptote to x-axis. It will never cross the x-axis into the other region. It will always just be very very close to the x-axis. तो ग्राफ जो है वो आपका इस तरीके से बन गया है। ग्राफ बनाना मुश्किल होता है, ठीक है। मेक श्योर करिएगा कि you draw a smooth line, कुछ इस तरह से आपके पास बन रहा है। इधर जो है I am going to write, ये जी कॉमा आर था, सॉरी ये आर कॉमा जी था, ये two R comma G upon four था, ये three R comma G upon nine था, और ये four R comma G upon sixteen था, ठीक है। यहां तक बात क्लियर, कोई कंफ्यूजन तो नहीं इतने ग्राफ के लिए? एनी प्रॉब्लम्स इतना ग्राफ डिसाइफर करने में? ठीक है, ओके। हमने बना लिया वो वाला ग्राफ जो अर्थ से बाहर का ग्राफ, मतलब अर्थ से अगर बाहर देख रहे हो तो कैसा ग्राफ, ठीक है। मसला क्या है, अर्थ के अगर अंदर चला गया, मतलब मैं जमीन के अंदर ड्रिल करता हुआ अर्थ के कोर तक चला गया, तो उस वक्त तक मुझे जी कैसा फील होगा? Let's try to work that out as well, ठीक है। अच्छा, उसके लिए थोड़ी सी हमें एक्स्ट्रा ख्वारी करनी पड़ेगी। एक्स्ट्रा ख्वारी इस लिहाज से कि मैं इस वर्किंग को थोड़ा सा इधर साइड में कर रहा हूँ, ठीक है, और थोड़ा सा हमें डिफरेंटली चीजों को समझना पड़ेगा, ठीक है। डिफरेंटली क्यों चीजें समझनी पड़ेंगी? डिफरेंटली इसलिए चीजें समझनी पड़ेंगी क्योंकि जब आप अर्थ के अंदर जा रहे हो, ठीक है, तब अगर मैं फॉर एग्जांपल अगर मैं अर्थ के इतना अंदर आ गया, ठीक है, तो अर्थ का जो इतना मास था, यानी the mass that was outside this, यानी ये जो सारा मास आ रहा है, ये वाला शेडेड रीजन वाला मास, ये मैं कंसिडर नहीं करने वाला, ठीक है। मतलब I am going to consider this, लेकिन ये वाला मास मुझे बाहर की तरफ खींचेगा और ये वाला मास जो इधर अंदर बच गया है वो मुझे अंदर की तरफ खींचेगा। मतलब मसला ये है कि मास हो गया है अब, क्योंकि मास चेंज हो रहा है, ठीक है, अंदर जाते हुए अर्थ का mass is going to change, क्योंकि कुछ मास आपको बाहर खींचेगा, कुछ मास आपको अंदर खींचेगा। तो भाई अब क्या करें, ठीक है, तो उस केस सिनेरियो में हमें मास को करना पड़ेगा डिच, ठीक है, we will ditch the mass and we will try to work out through some other thing. अच्छा जी, तो we are going to work out determining G inside of Earth या any planetary body, whatever, any, uh, object. अच्छा, इसके लिए एक अजम्पशन लेनी पड़ेगी। क्या अजम्पशन लेनी पड़ेगी? Earth has uniform density. तो मेरा मतलब क्या है? मेरा मतलब ये है कि देखो मास तो चेंज कर रहा है, अब मैं अंदर जा रहा हूं तो मास चेंज कर रहा है, लेकिन एक चीज हम यूनिफॉर्म कह लेते हैं, वो कहते हैं डेंसिटी। डेंसिटी क्या है? डेंसिटी है मास अपॉन वॉल्यूम। तो चाहे मैं अर्थ के बाहर था या चाहे मैं अर्थ के अंदर घुसता हुआ इधर तक आ गया, अर्थ की डेंसिटी वही रहने वाली है, अर्थ की डेंसिटी कांस्टेंट रहती है, ठीक है। So that is my number one assumption, earth has uniform density. Okay, now you know G जो है वो क्या है? वो है G M upon R square. अच्छा जी, अब हमें हटाना है या मास, क्योंकि अब मास जो है वो चेंज कर रहा है, नो मोर अ कांस्टेंट, तो हमें कुछ और रिलेशनशिप निकालना पड़ेगा। तो I am going to take it to density. Density कहता है भाई मैं मास अपॉन वॉल्यूम हूं, आपको पता है अर्थ जो है वो स्फेयर है, तो अर्थ के स्फेयर के वॉल्यूम में लेट्स पुट इन स्फेयर का वॉल्यूम वाला formula. So density equals to mass upon four upon three pi r cube. Once you put this, so the mass equals to four upon three pi r cube rho, ये आ जाता है, ठीक है। और अब अगर मैं इधर देखूंगा, इधर देखने पे g into four upon three pi r cube rho, mass की जगह डाल दिया और आर स्क्वायर से डिवाइड भी कर देते हैं क्योंकि वो पहले से हो रहा था। जब ये करोगे तो आर स्क्वायर नीचे का ऊपर वाला आर क्यूब कैंसिल करके सिर्फ आर छोड़ देगा ऊपर। और अब देखते हैं क्या बन रहा है। So I am getting four upon three pi rho g into R, ठीक है। ये थोड़ा सा इसलिए करके लिखा है तो इसमें सब चीजें समझानी है। Four upon three constant, pi constant, earth की यूनिफॉर्म डेंसिटी यानी डेंसिटी भी कांस्टेंट, जी वैसे ही कांस्टेंट, तो ये सारी चीजें बन गई हैं कांस्टेंट्स। कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी को हटा के can I से G is directly proportional to R inside of the earth, यानी अर्थ के अंदर G is directly proportional to R. And I hope सबको एएस से ये चीज याद हो, या एटलीस्ट मेरे साथ अगर नहीं भी पढ़ी तो ये याद हो कि ये y directly proportional to x वाला ग्राफ बन गया। Y directly proportional to x वाला ग्राफ कैसा ग्राफ था? It was a straight line, ठीक है। Y directly proportional to x वाला graph is a straight line, something like this, ठीक है। स्ट्रेट लाइन ऊपर से भी काट सकती है, हो सकता है नीचे की तरफ हो, लेकिन होगी स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो मैं एक जनरलाइजेशन ऐसी स्ट्रेट लाइन बना रहा हूं। हमें चाहिए होगा एक पॉइंट इसको कंफर्म करने के लिए। तो एक पॉइंट क्या ले सकते हैं हम, हम एक पॉइंट ये ले सकते हैं कि भाई g जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है r के, तो अगर r जीरो है तो g क्या आएगा, g भी जीरो आएगा। तो इसका मतलब है कि at the centre of the earth you are expecting g to be zero, So if g is zero तो यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन बनेगी जो ऊपर वहां पे उस पॉइंट को टच करेगी और अर्थ के अंदर की gravitational field strength varies linearly with the distance r. I hope सबको ये बात भी मेरी क्लियर हो। ठीक है, सो हमारा Gravitational Field Strength का एक अच्छी खासी डिस्कशन हमने कर ली है। अब हमें डिस्कस करना है बिटवीन टू मैसिव ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, so let's draw the gravitational field strength between the earth and the moon. Let's draw that. ठीक है, एंड इससे हम चीजें और क्लियर करते हैं। किसी कोई सवाल है तो मुझसे ड्यूरिंग द लेक्चर कभी भी पूछ लिया करें, रोक रख के, कोई मसले की बात नहीं है। So now I am going to draw an axis, axis like this. ठीक है, मेरी एक्सिस जो है वो कुछ ऐसी है। मैं वाई एक्सिस पे जी प्लॉट कर रहा हूं, ठीक है, और एक्स एक्सिस पे आई एम प्लॉटिंग आर। सही है। अच्छा, यहां पे मेरा अर्थ है, अर्थ का अंडा बन गया बजाय अर्थ। अच्छा जी, एक सेकेंड, यहां पे मेरा अर्थ, एक सेकेंड, अर्थ, और ये मेरा छोटा सा मून, ठीक है, ये आ गया हमारा मून। ओके, नाउ हमने अभी अर्थ का ग्राफ देखा, वो कुछ बन रहा है ऐसे, ठीक है। कंडीशन क्या थी, आपने कन्वेंशन टुवर्ड्स अर्थ की डायरेक्शन रखी हुई थी, ठीक है। तो मैं अभी भी यही करूंगा, for simplicity, simplicity sake I am going to call कि मैं इस वाले डायरेक्शन को एज पॉजिटिव बोलूंगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो अगर मैं अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड लाइन देखूं, अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड लाइन कहती है कि मैं तो अपनी तरफ खींचूंगी, तो कन्वेंशन के हिसाब से जो इसके जीज बनेंगे वो क्या बनेंगे, वो सारे पॉजिटिव बनेंगे, क्योंकि कन्वेंशन के हिसाब से उसकी फील्ड लाइन आ रही है, तो यानी सारे जी इसके पॉजिटिव में बनने वाले। लेकिन अब अगर मून को देखते हो, मून कहता है भाई मून तो यही कहेगा ना, मून अपने अंदर खींचेगा, मून अर्थ के साथ थोड़ी वो, वो अपना है, वो मास है, वो अपने पास खींचेगा। लेकिन अगर मून की ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ देखोगे तो वो होगी ऑपोजिट टू कन्वेंशन, यानी ग्राफ क्या बनेगा, मून का जी वाला ग्राफ कहां बनेगा, वो नेगेटिव में बनेगा, right, all because of this convention. G is a vector quantity, हमेशा ग्राफ बनाने से पहले हमें कन्वेंशन देखनी पड़ेगी। कन्वेंशन के हिसाब से देखोगे अर्थ कह रहा है मैं पॉजिटिव हूं, मून कह रहा है मेरी डायरेक्शन ऑफ फील्ड लाइन अलग है, वो कहेगा कि मैं नेगेटिव हूं, ठीक है। So we are going to draw the graphs like this. Actually if you see earth का अगर आपको याद हो वही ग्राफ बनेगा। भाई अर्थ कह रहा था, मैं अभी पहले इंडिविजुअल बना रहा हूं, फिर हम दोनों को कंबाइन करके एक फाइनल चीज रखेंगे अपने सामने। तो अर्थ कह रहा है भाई मैं जी हूं एट आर, अर्थ ने कहा भाई मैं जी हूं एट आर। एक्चुअली और जो मून है, मून कहता है भाई मैं हूं तकरीबन तकरीबन जी अपॉन सिक्स, ठीक है। और मैं इसको नेगेटिव में लिख रहा हूँ, नेगेटिव में क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि ऑपोजिट टू कन्वेंशन। सो जी कह रहा है कि मैं हूं तकरीबन अर्थ के साइड पर क्यों है, due to its greater mass, नहीं, it's, uh, it's to earth side, ठीक है। एक तरीके से समझ लो ये हमने cie वालों ने और हम अक्सर इसको इस तरह से बनाते हैं, ठीक है। क्यों बनाते हैं, मैं इसकी तुम्हें और जनरलाइजेशन दे देता हूँ, ठीक है। क्या जनरलाइजेशन लेना भाई, ये जो लेफ्ट वाली चीज है ना, जो भी चीज इधर लेफ्ट पे है ना, इधर उसकी जैसी फील्ड लाइन है, उसकी जैसी फील्ड लाइन उसको पॉजिटिव बोल दो, ठीक है। अर्थ अगर कह रहे हैं, अगर यहाँ पे कुछ भी था, जो भी था, चार्ज था या जो भी, ठीक है, अभी हम मासेस में बात कर रहे हैं, ये इलेक्ट्रिक फील्ड में भी अप्लाई होगा, तो यहाँ पे जो भी है लेफ्ट हैंड साइड पे उसकी फील्ड लाइन जैसी भी है, सबसे कन्वीनियंट उस केस में क्या होगा, उसमें कन्वीनियंट होगा कि आप उसी की डायरेक्शन को पॉजिटिव बोलो, ठीक है। बाद वाले का हम देख लेंगे क्या बन रहा है ग्राफ, सही है। सो इसलिए I am calling it earth, वरना तुम बनाना चाहो तो उल्टी कन्वेंशन भी बना सकते हो, वैल्यूज फ्लिप होंगी, कैलकुलेशन में कोई फर्क नहीं आएगा, वो वही बनेगा अगर वेक्टर सही तरह फॉलो करोगे, ठीक है। अच्छा, मून का I am saying moon is तकरीबन जी अपॉन सिक्स, और वो कहाँ है, वो अपने रेडियस पे होगा, ठीक है। तो मैं इसके आर टू बोल रहा हूँ। अच्छा जी, अभी हमने अर्थ का ग्राफ देखा भाई, जब ऐसे बनाओगे तो it will be something like this. अब मैं अंदर वाली चीज नहीं बना रहा, मैं सिर्फ बाहर वाली चीज बना रहा हूँ क्योंकि वो हमारी इंपॉर्टेंट चीज है, इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ डिस्कशन। तो इट्स समथिंग लाइक दिस, और ये इस तरीके से कुछ बनेगा, एक्स एक्सिस को कभी भी क्रॉस नहीं करेगा और चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा। If I look at the moon, moon का बनेगा ऐसा कुछ। Um, let's draw with blue ही, ब्लू नहीं ग्रीन, ब्लू से बना रहे थे क्योंकि हम ग्रीन नुमाया दिखा लेंगे फिर। अच्छा, तो इसका ग्राफ भी ऐसे ही बनेगा लेकिन फ्लिप्ड, क्योंकि नेगेटिव रीजन में है ये, तो ये कभी भी एक्स एक्सिस को क्रॉस नहीं करेगा लेकिन बहुत करीब आ जाएगा, ठीक है। I need to draw this graph सही से। ये आ गए दोनों के इंडिविजुअल ग्राफ्स, रेड वाला अर्थ का ग्राफ इंडिविजुअल, मून वाला, ब्लू वाला मून का ग्राफ इंडिविजुअल। अब निकालने की कोशिश करते हैं इन दोनों का कंबाइंड इफेक्ट। अगर आप इसका कंबाइंड इफेक्ट निकालोगे तो यहाँ पे दिख रहा है हमें बहुत बड़ी पॉजिटिव वैल्यू है, बहुत छोटी सी नेगेटिव वैल्यू है। पॉजिटिव में से बहुत छोटी सी नेगेटिव निकालोगे तो ये थोड़ा सा नीचे आ जाएगा, मतलब थोड़ा कम पॉजिटिव हो जाएगा, दैट्स इट। तो graph is something like this, कुछ इस तरह से चलना शुरू हो जाएगा। अच्छा, बीच में कहीं देखोगे तो बीच में हमें यहाँ लग रहा है कि ये देखो जितना ऊपर है यहाँ पे पॉजिटिव में उतना ही नीचे है यहाँ पे नेगेटिव में। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे ये वाला पॉजिटिव इस नेगेटिव को कैंसिल आउट करके ये वाला पॉइंट बिल्कुल जीरो पे आ जाएगा। एंड देन अब देखो ये सारी पॉजिटिव बहुत ज्यादा छोटी हो गई है, नेगेटिव बहुत बड़ी हो गई है, तो इधर नेगेटिव जो है वो थोड़ी सी ऊपर आ जाएंगी। So the graph is going to be something like this, ठीक है। I am drawing with Thicker pen. So the net gravitational field strength graph is something like this. This is the net gravitational field strength वाला ग्राफ। ठीक है, कोई कंफ्यूजन इसमें? अच्छा, सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि सबको ये बात क्लियर हुई? फॉरगेट दिस, ये मैंने बनाया ही नहीं अभी तक, ठीक है, भूल जाओ इसको, ये जो भी था, ठीक है। मुझे ये बताओ कि अर्थ के जी वाले ग्राफ में कोई मसला? अर्थ का जी वाला ग्राफ हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा, ये अगर यहाँ से यूं बनाओगे तो यूं बनेगा, अगर कन्वेंशन अर्थ की फील्ड लाइन के हिसाब से रखी है। अर्थ कहता है मैं अंदर की तरफ खींचूंगा अपने, तो उसकी हमने पॉजिटिव बना दिया। तो इतनी देर से क्या समझा रहा था मैं, चलो ठीक है मैं दोबारा समझा रहा हूँ, लेकिन अच्छा आजिन देखो, अगेन देखो समझो, यही बात अगर क्लियर हो गई तो सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। जी क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। वेक्टर क्वांटिटी को कभी भी कन्वेंशन के बगैर नहीं बना सकते हो, ठीक है। वेक्टर क्वांटिटी को पॉजिटिव बोलूं या नेगेटिव बोलूं, कब बोलूं कैसे बोलूं, हमेशा कन्वेंशन डिसाइड करती है। तो मैंने क्या कहा, मैंने ये किया कि ये जो लेफ्ट वाली चीज है यानी जो अर्थ है, अर्थ कहता है भाई मैं अपने अंदर खींचूंगा, यानी उसके जी की डायरेक्शन ऐसी है, ठीक है। तो मैंने फॉर सिंप्लिसिटी मैंने कहा कि अर्थ की जो जी है उसी डायरेक्शन में कन्वेंशन को पॉजिटिव बोल देते हैं, ठीक है। तो उस लिहाज से अर्थ का जो भी ग्राफ बना वो सारा पॉजिटिव रीजन में बना, ठीक है। हम्माद और अजिन अभी क्लियर? अब क्लियर हो गया अर्थ का पॉजिटिव में क्यों बन रहा है? इतनी पॉजिटिव नहीं ना मेरा बच्चा, वही तो बनाया। देखो ना, जैसे आर पे जी होना है तो आर पे जी बनाया और बस यूं जा रहा है ग्राफ, तो बस यही बनाया, ठीक है। इतनी पॉजिटिव नहीं, मतलब मैं कोई वैल्यूज रख के नहीं बना रहा, मैं बस ऐसी स्केच कर रहा हूँ। तो ये वाला ग्राफ हमने बना लिया। अब अगर जी को देखोगे तो जी के अपने सरफेस पे जो वैल्यू होती है वो होती है तकरीबन, जैसे अर्थ की 9.81 है जी, ठीक है, अर्थ की सरफेस पे। मून की जी 1.6 है तकरीबन, ठीक है। तो तकरीबन जी अपॉन सिक्स बनता है वो 9.81 डिवाइड बाय 6, तकरीबन 1.635 मून की तकरीबन जी अपॉन सिक्स है, तो मैंने इसलिए जी अपॉन सिक्स लिखी है। अच्छा दूसरी बात, भाई ये नेगेटिव में क्यों बना दी, किस खुशी में बना दी नेगेटिव? नेगेटिव इसलिए बनाई है, आपने क्या कहा था, आपने कहा था भाई जो भी चीज लेफ्टवर्ड होगी वो मैं रखूंगा पॉजिटिव। मसला ये है कि मून क्या कहेगा, मून तो कहेगा भाई I don't care, मैं एक मास हूं, मैं अपने अंदर अट्रैक्ट करूंगा। मून कहता है भाई मैं अपने अंदर अट्रैक्ट करूंगा, बाकी सब भूल जाओ। तो मून का जो जी का डायरेक्शन है वो तो ऐसा है। कन्वेंशन के लिहाज से अगर देखोगे तो जो हमने कन्वेंशन बनाई है उसके हिसाब से तो ऑपोजिट हो गया ये। अगर उसके हिसाब से ऑपोजिट हो गया तो मैं इसकी सारी चीज नेगेटिव दिखाऊंगा, ठीक है आजीन साहिर, ठीक है, ओके। सो ये वाला ग्राफ मैंने पूरा का पूरा नेगेटिव बना दिया। कैसे बनाया भाई, देखो ये यूं ही बनना है ना, एक हायर वैल्यू से शुरू हो गया, एक्सेस को काटना नहीं है कभी भी, तो मैंने नेगेटिव में भी जी अपॉन सिक्स से शुरू किया और भाई इस एक्सेस को कभी नहीं काटना, तो मैंने बहुत ही रफ सी ड्राइंग ऐसी खींच ली।
ये आपकी रफ सी ड्राइंग आ गई। कुछ इसमें रॉकेट साइंस लगाई, अभी फिलहाल हमने कोई रॉकेट साइंस इसमें नहीं लगाई है। अच्छा जी, जब अगर हमने यहाँ तक बात कर ली है, why g upon six and why not negative g as in, अभी तो समझा रहा था अर्थ की जी क्या है, अर्थ की दी जी 9.81 है, है ना, ऐसा ही है। मून का जी अपॉन सिक्स क्यों लिखा है, क्योंकि वो 9.81 डिवाइड बाय 6 1.6 न्यूटन पर केजी आता है तकरीबन। मून पे जाके अगर जी मेजर करोगे इसके सरफेस पे तो उसका जी जो है वो 1.6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। अर्थ का 9.81 है, तो इसलिए जी अपॉन सिक्स लिखा है इधर। ये कब हुआ, ये, ये चीज हमें पता है। मून का 1.6 है, जो वो है ना, क्या है जी, मून का जो जी है वो 1.6 है। ये याद करना नहीं करना कुछ खास इंपॉर्टेंस नहीं है, ये मैं कर रहा हूँ, लेकिन बहरहाल मुझे एटलीस्ट ये बता दो कि ये तो पता है ना कि अर्थ का जी मून के जी से बड़ा होगा। ऐसा तो नहीं तुम लोग कहोगे कि अर्थ का जी जो है वो मून का भी जी होगा, है ना, ये तो पता है ना। तो मून का जी बस ये है कि मैंने छोटा दिखाया, बस मैं इधर दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत बड़ा ग्राफ नहीं बना रहा, वरना मैं पूरा वैल्यूज खींच खाच के मैं करूँ वो बहुत ज्यादा ख्वारी है और उसमें कुछ ऐसा कोई सवाल आज भी आज तक आया भी नहीं है, तो मैंने इसलिए बस ये दिखाया भाई ये जी छोटा है। मैं जी अपॉन फोर ले सकता हूँ, नहीं ले सकते ना, जी अपॉन फोर नहीं, बस ये, बस ये छोटा जी दिखा देना, मतलब थोड़ा करीब दिखा देना इसको, भाई ये जी छोटा सा है, लेकिन इसको जी नहीं लिख के आना। अगर इसको जी लिख के आ गए, इसको जी लिख के आ गए, तो उसका मतलब एग्जामिनर बोलेगा ये इधर भी जी बोल रहा है उधर भी जी बोल रहा है। बस ये दिखा दो ये बड़ी वैल्यू है, ठीक है, ये वाली एक बड़ी वैल्यू है और वो वाली एक छोटी वैल्यू, दैट्स इट। अब जिस तरह से भी दिखाओ, ये नहीं लिख के आ जाना, दोनों इक्वल है, ठीक है, बस पॉइंटर ये है, ये क्लियर करना है, ये वाली बड़ी ये वाली छोटी, दैट्स इट। अच्छा जी, अच्छा ठीक है, ठीक है। अब, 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 अब हमें बनाना है नेट, ठीक है। हाँ, मुझे लग रहा है मुझे ये भी पढ़ानी पड़ेगी दोबारा। नेट फोर्स कैसे निकलती है या नेट एक्सेलरेशन कैसे निकलती है? नेट एक्सेलरेशन निकलती है भाई जिस जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है, जो डायरेक्शन जैसी है वो वैसी वैसी कर दो प्लस, ठीक है। तो बेसिकली अगर मैं इस वेक्टर का रिजल्टेंट निकाल रहा हूँ तो पॉजिटिव वैल्यू में से नेगेटिव वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अर्थ कह रहा है भाई मैं अपनी तरफ खींचूंगा, मून कहता है नहीं मैं अपनी तरफ खींचूंगा, तो दोनों का कोई ना कोई रिजल्टेंट आ रहा होगा, ठीक है। So let's try to find out the resultant. वो रिजल्टेंट कैसे निकलेगा? पॉजिटिव नेगेटिव ऐड होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। हर पॉइंट पे पॉजिटिव नेगेटिव ऐड कर रहा हूँ, I am adding all of these positives with all of these negatives. अच्छा, अगर यहाँ पे इतना बड़ा पॉजिटिव था और बहुत ही छोटा सा नेगेटिव था, तो इतने बड़े पॉजिटिव में से छोटा सा नेगेटिव निकालोगे तो ये थोड़ा सा नीचे आ जाएगा, ठीक है, मतलब इसका, इसकी काटी यहाँ लग जाएगी, पॉइंटर यहाँ पे आ गया। इसी तरह अब ये पॉजिटिव खुद भी छोटा होता जा रहा है और इसमें से अभी भी फिलहाल नेगेटिव छोटा छोटा निकल रहा है, तो ये आहिस्ता आहिस्ता ग्राफ जो है वो तकरीबन इस तरह से फॉलो करना शुरू करेगा, क्योंकि पॉजिटिव में से नेगेटिव निकाले जा रहा हूँ तो ये इस तरह से कुछ नीचे नीचे फॉलो करता जाएगा। अच्छा, फॉलो तो कर रहा है, लेकिन एक पॉइंट देखो तकरीबन यहाँ पे, यहाँ पे देखोगे तो जितना पॉजिटिव आ रहा है उतना ही, थोड़ा सा इसको हम इधर कर लेते हैं, जितना पॉजिटिव आ रहा है उतना ही नेगेटिव आ रहा है। तो ये और ये कैंसिल आउट हो जाएंगे। जब ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे तो मुझे बताओ मैं ये वाला पॉइंट जीरो पे लगा सकता हूँ कि ये इधर जीरो हो गई जी, ऐसा कर सकता हूँ ना, कुछ गलत तो नहीं कर रहा, कर लो, शुक्र है अल्लाह का हमें इजाजत मिल गई है। और फिर देखोगे ये सारे नेगेटिव बड़े हो गए, पॉजिटिव छोटे हो गए, ठीक है, नेगेटिव बड़े हो गए हैं, पॉजिटिव छोटे हो गए हैं। सो नेगेटिव में से अगर छोटे छोटे पॉजिटिव निकाल दूं तो ये वाली लाइन नेगेटिव के अंदर ज्यादा होगी और ये कुछ इस तरह से होगी, क्योंकि नेगेटिव को ज्यादा क्लोजली फॉलो करेगी, पॉजिटिव इतने छोटे छोटे हो गए, नेगेटिव में से पॉजिटिव छोटे छोटे निकाल रहे हो तो ज्यादातर नेगेटिव ही रह रहा होगा, ऐसा ही होगा। अब हम नेट ग्राफ बना रहे हैं तो ये इधर से नीचे से शुरू होना है, नीचे से शुरू होने के बाद इसने कहीं ना कहीं यहां काटना है और उधर तक जाना है, ठीक है। So something like this, this is net G, ठीक है, दिस इज नेट जी, और हम बनाना चाह रहे हैं नेट जी ही थे, ठीक है। ये मैंने इंडिविजुअल बनाए थे ताकि हम मर्ज करके इवेंचुअली आखिरी चीज बना सके। आई होप अब सबको जो है वो बात क्लियर हो गई हो, ठीक है। बहुत मजे की चीज है, हम ये पहले ही कर चुके हैं। हमने पहले क्या डिस्कस किया था, हमने पहले डिस्कस ये किया था कि भाई देखो अगर अर्थ और मून दोनों खींच रहे हैं, ठीक है, तो कोई ना कोई पॉइंट ऐसा जरूर आएगा बीच में जहां पे जितना जोर से अर्थ खींचता है उतना ही जोर से मून खींच रहा होगा। उस पॉइंट को हम कहते हैं नल पॉइंट, यानी वहां पे force of gravity becomes zero. तो मुझे बताओ अगर उस पॉइंट पे force of gravity becomes zero और मैं अगर उधर जी निकालना चाहूं, उधर अगर फोर्स ऑफ ग्रेविटी जीरो हो गई तो जीरो डिवाइड बाय मास क्या हो जाएगा, जीरो ही आएगा। तो ऐसा नहीं हो रहा, यहाँ पे हमारे पास जो जीरो है वो नल पॉइंट नहीं है, वो सब कुछ मैचअप नहीं हो रहा। Isn't this the null point? This is the null point. Yes, and null point का डिस्टेंस क्या आ रहा था, हमने ये वर्कआउट किया था in a previous class. Null point is about कितना डिस्टेंस, 3.8 इन नहीं 3.47 into power 8, ठीक है, 3.47 into 10 power 8। So this is coming out to be, uh, नहीं नहीं अभी हमने पोटेंशियल भी डिस्कस करना है। नेट जी वाला पॉइंट समझे, समझे, this is coming out to be 3.47, ठीक है। ये जो डिस्टेंस आ रहा है ये इधर ही लिख रहा हूँ बाकायदगी से, ये आर जो है वो आ रहा है 3.47 into ten to power 8, अगर मैं यहाँ पे जीरो कह रहा था, ठीक है।